पाकिस्तान के left hander opener Fakhar Zaman को जो है पाकिस्तान क्रिकेट ने बैन कर दिया है। अभी एक बात कहाँ तक सच है पता नहीं, लेकिन है, ऐसी अफवाह आ रही है। क्योंकि Babar Azam को टेस्ट क्रिकेट से ड्रॉप करने के बाद उनके सपोर्टर में आए Fakhar Zaman ने कहा कि Babar Azam इतना अच्छा प्रोडक्ट है पाकिस्तान का, उसे आप लोग कैसे ड्रॉप कर सकते हो। एक टाइम तो कोहली भी अपने बुरे दौर में गुजर रहा था, आप उसे इंडिया ने ड्रॉप नहीं किया। तो हम बता दें कि फ़खर भाई, विराट कोहली और Babar Azam में ना ज़मीन आसमान में फ़र्क है। कोहली ये है तो बाबर इससे भी नीचे है। कोहली ने एज ए कैप्टन बहुत सारे अचीवमेंट किया, एज ए प्लेयर उसके पास बहुत सारे अचीवमेंट है, वो तीनों फॉर्मेट का वर्ल्ड कप जीत चुका है। एंड फ़खर 200 रन बनाए तुमने वनडे में, 190 पारी भी खेली थी वनडे में, फिर भी Babar Azam तुमको नचाया, ऊपर नीचे कभी तीन नंबर कभी चार नंबर पे भेज रहा था। तो किस मुंह से चुगलीबाजी हो रही थी? एक वो क्या कम था क्या, क्या नाम है लंबी नाक वाला दहानी, उसको लोकल मैच में पांच चौके पड़ गया तो वो पूरा दिन रात बोल रहा बाबर ने मेरे को मार दिया। कौन सा अच्छा बॉलर था तू भाई, तेरे बॉलिंग में दम होता तो तू टीम में होता। अब ये पता हमको है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में पॉलिटिक्स ज़्यादा है, दोस्त यार की टीम है, फिर भी इतनी भी चुगलीबाजी मत करो। बाबर दो साल की कैप्टनसी लिया था वर्ल्ड कप से पहले, ये बोल के कि वर्ल्ड कप हारेंगे तो भी मुझे कोई कुछ नहीं बोलेगा, टीम मेरे हिसाब से रहेगा। रिजल्ट क्या है, दो महीने बाद बाबर खुद रिजाइन कर दिया। तो PCB जो है ना एक नंबर काम करती है, जो कोच को समझ में नहीं आता बाहर कर देती दो महीने, जो कैप्टन उनके हिसाब से नहीं चलता दो महीने में बाहर कर देती है। तो अभी बाबर को drop किया गया है, वो भी का बहुत लेट हुआ भाई, इससे पहले करना चाहिए था, क्योंकि बाबर ने अगर कोई अच्छी मतलब ऐसी कोई छाप छोड़ा इंटरनेशनल क्रिकेट में तो यही है कि वो एक नंबर बैट्समैन था, I mean अभी भी है, उसके अलावा कोई अचीवमेंट नहीं। हाँ, पाकिस्तान वालों को ये बहुत बड़ा अचीवमेंट लगता है कि इंडिया को तुमने वर्ल्ड कप में एक मैच में हराया था बस। इसके अलावा बाबर एज ए कैप्टन कुछ भी हासिल नहीं किया। उससे बेहतर कैप्टन थे पाकिस्तान में, शाहिद अफरीदी एशिया कप जीता है, सरफराज अहमद सिटी जीता चैंपियन ट्रॉफी फाइनल, उसके बाद इमरान खान वर्ल्ड कप जीते हैं। उन लोगों से भी बेहतर बाबर नहीं हो सकता। फिर भी ये लोग बोलते हैं Babar is the best product of Pakistan cricket. नहीं यार, इससे बेहतर हैं। तुम लोग उठोगे, सपने से उठो। बाबर उनतीस साल की उम्र में साला drop हो रहा है, शर्म आनी चाहिए उसको। और तुम लोगों को जो लोग support कर रहे हो, कोहली अभी पैंतीस साल की उम्र में भी सेंचुरी ठोक रहा है। वर्ल्ड कप में देखे ना कितना रन ठोका था उसने। उस इंसान का कभी कोहली से कंपेयर नहीं हो सकता जो कभी अपने मुल्क के लिए ना खेला हो, कभी वो प्रेशर सिचुएशन में क्रिकेट ना खेला हो। आज तक बाबर ने ऐसी कोई मैच प्रेशर सिचुएशन में टीम को जिताया ही नहीं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में उसको टिक के खेलना था, वो बंदा आउट होकर भाग रहा है। यही लेवल है बाबर का। विराट कोहली के अचीवमेंट मैं क्या बताऊं, गिनूंगा तो काफ़ी देर हो जाएगा, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा। वो पूरे वर्ल्ड को पता है कि वो क्या है, पूरा वर्ल्ड क्रिकेट को पता है कि विराट कोहली कौन है और किसके वजह से क्रिकेट लोग जानते हैं। अगर ऑस्ट्रेलिया में जाके कोई बंदा उनको गाली दे के उंगली दे के हरा के आ सकता है तो वो है विराट कोहली।
भाई वो सूरज है, विराट कोहली सूरज है, उसके उजाले से बाबर जैसे छोटे मोटे तारे को ना वो मिलता है, उजाला मिलता है। और Fakhar Zaman को तो अभी बैन कर देंगे लगता है। हाँ PCB ऐसा ही है, वो भगा देते हैं। तो बेटा तुम्हारी तो अब टाटा फ़ीस हो जाएगी। बाबर तो गया समझो अभी। बाबर वो इंसान है कि जो अपने भाई का नहीं हुआ, सगों का उसने ठगा है। उमर अकमल, कमरान अकमल बेचारे पीएसएल में परफॉर्म कर करके थक गए। यहाँ तक कि कमरान अकमल बोलता है मैं क्या बैट तोड़ दूँ, जला दूँ, जो मुझे टीम में मौका नहीं मिला। फिर भी बाबर ने मौका नहीं दिया। और उसके भाई लगते हैं, मौसीले भाई हैं, फिर भी उनको मौका नहीं दिया, उसने अपने दोस्त यारों की टीम बना के रखा। कुछ नहीं उखाड़ पाया कप्तानी में। एज ए प्लेयर खेल के देखा, फिर भी कुछ नहीं कर पाया। मजबूरी में उसको बाहर करना पड़ा। अगर एक खिलाड़ी प्रेशर नहीं झेल पाएगा, टीम जीत नहीं पाएगी, तो उसे रखेगा किस लिए? जो Virat Kohli out of form था ना, वो हर मैच में सत्तर अस्सी बना रहा था। हम कोहली का आउट ऑफ फॉर्म तभी माने जब वो सेंचुरी नहीं लगा। उसने तीन साल तक सिर्फ सेंचुरी नहीं लगाई, ऐसा नहीं कि रन नहीं बनाया। उसका एक नंबर पोस्ट भी था, वो पचास के एवरेज से रन भी मार रहा था, बस सेंचुरी नहीं आए दो तीन दो साल, इसलिए आउट ऑफ फॉर्म माना गया। तुम्हारे यहाँ तो आप सेंचुरी नहीं आ रहा बंदे से यार, पचास नहीं बन रहा है, ये तो कई गए गुजरा है। Virat Kohli out of form में जितना रन बना रहा था, ये तो इन फॉर्म में उतना नहीं बना पा रहा, तो कहाँ इसका कंपेयर उससे? कहाँ राजा भोज, कहाँ गंगू तेली। एक बार तारीफ क्या कर दी फ़खर की वर्ल्ड कप में कि फ़खर हमारा बीस पच्चीस ओवर खेल जाएगा तो हम चार सौ प्लस बना लेंगे और न्यूजीलैंड को हरा देंगे। बेटा वो ख्वाब था तुम लोग का जो कभी पूरा नहीं होगा। इंडिया में और चार सौ, वो भी तुम जैसे नल्ली टीम, इम्पॉसिबल। तुम्हारे एक सौ पचास तेज गेंदबाज जो है ना, एक सौ पचास के जो बॉलिंग करते हैं, वो साले लोग डेढ़ सौ दो सौ रन खा रहे हैं टेस्ट में। और वनडे में तो छोड़ो, हारिस रऊफ इतना मार खाया कि साला पता नहीं वो लीडिंग रन स्कोरर में दूसरे तीसरे नाम पे उसी का आ रहा है, जो बॉलर बैट्समैन के बाद उसी का नाम आ रहा है। तो लेवल नहीं है तुम लोगों का। क्रिटिसाइज अगर पब्लिक कर रहा है तो उसको सुनो, ऐसा फालतू में आके जवाब नहीं देने का। तुम्हारे कुछ गिने चुने लोग हैं जो बाबर किंग बाबर किंग बोलते हैं, बाबर किंग नहीं लिंक के बराबर है। अब उसके करियर लगभग गया, उसको आराम नहीं दिया क्या भाई, भगाया गया। वो लोगों को बुरा ना लगे बोल दिया कि हमने बाबर को आराम दिया, अब उसको भगा दिया टीम से। अभी जो नए नए ना कमरान गुलाम क्या क्या वो लोग टीम में ऐसी जगह बनाएंगे कि बाबर की लग जाएगी, आ नहीं पाएगा फिर। अगर इसी टीम में भी हार गया शान मसूद, तो थोड़ा बहुत प्रेस कॉन्फ्रेंस में आके बोल देगा कि हमने ये प्लानिंग के पिच के हिसाब से नहीं खेला गया। वही एक गधा कप्तान मुझे लगता है जो पूरा हंसते हुए अपनी हार को सुन लेता है, एक्सेप्ट करता है और ये बोलता है कि हम पिच के हिसाब से नहीं खेले। बेटा खेलना आना चाहिए, पिच के हिसाब से नहीं। तुम सिर्फ अपने लिए खेलोगे तो घंटा जीतोगे, देश के लिए खेलो तभी जीतोगे। पिच कोई भी हो, कंट्री के लिए खेलोगे तो ही जीतोगे। हमारे नए लॉन्डो ने जाके ऑस्ट्रेलिया को ना उसके घर में हरा के बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी लेके आया था। उनको थोड़ी कोई जानकारी थी गाबा में बॉल कैसा होता है, क्या होता है, नहीं, उनको देश के लिए खेलना था, इसलिए जीत के आए। उस टाइम डेब्यूटेंट थे हमारे यहाँ, तुम्हारे यहाँ सीनियर भी कुछ नहीं उखाड़ पा रहे, इसलिए घर में हार रहे हो। तुम लोग कभी आगे नहीं बढ़ोगे।